हमारे चैनल में आपका फिर से स्वागत है, जहां हम व्यापार जगत की गतिशीलता का पता लगाते हैं। आज के वीडियो में, हम इंडिगो एरलाइन्स की सफलता की कहानी और एरलाइन उद्योग पर इसके प्रभाव के बारे में विस्तार से बताएंगे। हमारे साथ जुड़े क्योंकि हम जाच करेंगे कि इंडिगो एक प्रमुक फिलाडी के रूप में कैसे उभरा है और यह अपने प्रतिस परदियों के लिए क्या चुनौतिया पेश करता है। आएं शुरू करें। 1. इंडिगो का बिजनेस मॉडल 2006 में स्थापित इंडिगो एरलाइंज ने अपेक्षा क्रित कम समय में उनलेक्निय बृद्धी हासिल की है। इसकी सफलता के पीछे प्रमुख कारकों में से एक इसका कम लागत वाला वाहक मॉडल है, जो ग्राहकों की एक रिस्टिक श्रिंखला के लिए किफायती किराय की पेश-पिश पर केंद्रित है। इस ग्रिष्टिकों ने एक बड़े ग्राहक आधार को आकरशिक किया है, जिसमें बजग की प्रती जागरों की यात्री और बार-बार यात्रा करने वाले यात्री शामिल है। 2. कुशल संचालन और बेरा प्रबंधन इंडिगो के कुशल संचालन और बेरे प्रबंधन ने भी इसकी सफलता में महत्वपून भूमिका निभाई है। एरलाइन ने लगातार उच्च स्तर की समेपालनता बनाये रखी है, देरी और रगदी करन को कम किया है। 3. विस्तार और बजार में प्रबेश इंडिगो ने हाल के वर्षों में घरेलू और अंतराश्ट्री अस्तर पर अपने नेकवका आक्रामक रूप से विस्तार किया है। रंगनी तिक रूप से उच्चमानद वाले मार्गों को लक्षित करके और नए गंतव्यों को जोल कर, एरलाइन ने एक महत्वपून बजार हिस्सेदारी हासिल कर ली है। प्रमुक शहरों में इसकी मजबूत उपस्थिती और कनेक्टिविटी पर इसके फोकस ने इसे कई यात्रियों के लिए पसंदीदा विकंट बना दिया है। प्राहक उन्मुक द्रिश्टिकून प्राहक संकुष्टी के प्रती इंदिगों की प्रतिबधता इसकी सफलता के पीछे प्रेरक शक्ती रही है। एरलाइन में यात्रियों को निर्बाद यात्रा अनुभव प्रदान करने के लक्षय के साथ सुगधा, विश्वस्नियता और सेवा गुनवत्ता को प्राथमिक्ता दी है। इसकी उप्योग करता अनुखूल वेटसाइट, कुशल चेक-इन प्रक्रिया और चौकस केविन क्रू ने सकारात्मग ग्राहक प्रतिक्रिया और वफादारी में योगदान दिया है। 5. प्रतिसपर्धी चुनोतिया जैसे जैसे इन्दिगो का विकास और विस्तार जारी है। उसने एरलाइन उद्योग में अपने प्रतिसपर्धियों के लिए चुनोतिया ख़़ी कर दी है। इसके कम लागत वाले मॉडल और आक्रामक मूलिय निर्धारन रन्नीतियों ने अन्या एरलाइनों पर दबाव डाला है। जिससे उन्हें अनुकूलन करने और प्रतिसपर्धी बने रहने के लिए मजबूर होना पड़ा है। इससे प्रतिसपर्धा, किराया युद्प्रो और बजार की गतिशीलता में बदलाव बढ़ गया है। 6. उद्योग प्रभाव 7. सहयोगात्मक प्रयास और एरलाइन उद्योग पर इसके प्रभाव की खोज समाप्त करते हैं। ये सपाश्ट है कि एरलाइन के कम लागत वाले मॉडल, कुशल संचालन और ग्रहक उन्मुक द्रिष्टिकों ने इसकी सफलता को प्रेरित किया है। हाला कि इसने प्रतिसपर्दियों के लिए चुनौतिया पेश की है, इसने सकारात्मक बदलावों को भी प्रेरित किया है और यात्रियों के लिए यात्रा अनुभव को बढ़ाया है। इंडिगो एरलाइन्स के उत्थान की इस यात्रा में हमारे साथ शामिल होने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो जानकारी पूर्ण लगा, तो कृपया इसे लाइक करें और व्यापार जगत के बारे में अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली बार तक उद्योगों और व्यापसायों के गतेशीव पर इद्रश्यकी खोच करते रहें।